नमस्कार दोस्तों, आज हम एफ वाई बी और बी कॉम का जो एक पेपर है एच ई एन एक सौ एक की बात या इंग्लिश की बात कही जाती है, जो 50 अंकों के लिए आपको अपनी परीक्षाओं के अंतर्गत आ जाएगा। वो हिंदी 50 अंक के लिए है और इंग्लिश जो है 50 अंक के लिए है। इंग्लिश जो है उसकी बात की जाए और हिंदी की बात की जाए तो दोनों ही कॉमन है कॉमर्स और जो बीए के लिए। तो उसमें से हम हिंदी का जो 50 अंकों का भाग हम देखने वाले हैं, उसमें क्या आपको दिया गया है। तो इकाई एक के अंतर्गत आपको दिखाई देगा हिंदी राष्ट्रभाषा, उसके बाद राजभाषा और संपर्क भाषा, इसके बारे में बात की गई है। उसके बाद हिंदी की शब्दावली कहाँ से आ चुकी है, हिंदी में शब्द आज जो आपको प्रयुक्त दिखाई देते हैं वो किस तरह के, अंग्रेजी से आ चुके हैं, फारसी से आ चुके हैं, उर्दू से आ चुके हैं, अंग्रेजी से आ चुके हैं, फारसी से आ चुके हैं, उर्दू से आ चुके हैं, संस्कृत से आ चुके हैं, उनको क्या कहा जाता है उसके बारे में हम देखने वाले हैं। उसके बाद हिंदी की वाक्य रचना और प्रकार, उसमें प्रकार कितने हैं, वाक्य रचना किस तरह की होती है, मराठी, हिंदी और अंग्रेजी के अंतर्गत उसमें फ़र्क क्या है वो दे, हम देखेंगे हिंदी के वाक्य रचना और प्रकार के अंतर्गत। उसके बाद प्रयोजन मूलक हिंदी आपको दिखाई देगी, जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण से विज्ञान की भाषा आपको मानी जाती है। और उसके बाद अनुवाद जो है, हिंदी का अनुवाद मराठी में किया जाता है या मराठी का अनुवाद जो है हिंदी में हो या अंग्रेजी का अनुवाद जो है हिंदी में किस तरह से किया जाता है उसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। ये जो बात है आपको आगे जाकर बेहतरीन साबित हो सकती है अपने निज जीवन के अंतर्गत। तो हम बात करेंगे पहले हिंदी भाषा की, जहाँ हिंदी भाषा कहाँ से शुरुआत हो चुकी है। मैं तो कहना चाहूँगा पहले से वैदिक संस्कृत, उसके बाद संस्कृत, उसके बाद पाली, उसके बाद प्राकृत, उसके बाद अपभ्रंश और अपभ्रंश के बाद हिंदी का उगम हो चुका है। भाषा को जो है अच्छी बनने के लिए बहुत साल लगते हैं। बोली में वो प्रयुक्त हो जाती है, उसके बाद में वो उपभाषा बन जाती है, उसके बाद में भाषा में प्रयुक्त की जाती है। तो हिंदी भाषा बनने के बाद आज भारत की बात की जाए तो लगभग 130 करोड़ आबादी वाले देश में लगभग 80 करोड़ के ऊपर जो है हिंदी बोली जाती है। देख लीजिए यहाँ पर भारोपीय परिवार और द्रविड़ परिवार दो परिवार है और हिंदी भारोपीय परिवार के अंतर्गत आने वाली भाषा है, जहाँ हम देवनागरी लिपि के अंतर्गत जिस तरह से मराठी लिखी जाती है उस तरह से हिंदी आपको लिखी जाती है। और भारोपीय परिवार और द्रविड़ द्रविड़ परिवार का अंतर क्या है, तो द्रविड़ परिवार के अंतर्गत कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, उसके बाद आंध्र प्रदेश, केरल, लगभग पांच राज्य ऐसे दिखाई देंगे आप लोगों को जहां पर द्रविड़ परिवार की भाषा आपको दिखाई देती है। भारोपीय परिवार के अंतर्गत गुजराती हो, उसके बाद हिंदी हो या मराठी, मैं उदाहरण के तौर पर कह रहा हूँ। हम बात करेंगे अभी हिंदी भाषा की। तो हिंदी भाषा जो है वो हिंद शब्द किस तरह से आया, तो सिंधु, उसके बाद सिंध, सिंध के बाद हिंदू और हिंदू के बाद हिंद शब्द आ चुका है। उसके अंतर्गत हम दो रूप देखते हैं, जहाँ पर पश्चिमी हिंदी है, दूसरा है जो पूर्वी हिंदी के अंतर्गत माना जाता है। उपभाषाओं की बात की जाए, पूर्वी हिंदी जिसे कहा जाता है, उसके अंतर्गत अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, ये तीन रूप माने जाते हैं। और आज जो खड़ी बोली का हिंदी का प्रचार हो रहा है वो हम मानक हिंदी के रूप में देखेंगे। बात करते हैं 1050 से लेकर आज तक हिंदी का किस तरह से जो है, आ, मैं तो कहूँगा हिंदी भाषा बोली जाती है। वो पहले है आदिकाल, उसके बाद जो है भक्तिकाल, उसके बाद जो हम रीतिकाल की बात करते हैं और उसके बाद जो है आधुनिक काल कहा जाता है। आधुनिक काल के अंतर्गत भी हम देखेंगे तो भारतेंदु युग काल है, उसके बाद द्विवेदी युग है, छायावाद है, प्रगतिवाद है, प्रयोगवाद है, साठोत्तरी कविता है, ये सब कुछ उसके अंतर्गत कहानी, उपन्यास, जीवन चरित्र, ये सब कुछ आपको लिखा हुआ दिखाई दे सकता है। यानी कि जो खड़ी बोली हिंदी है उसका प्रचार और प्रसार बढ़ता हुआ आपको दिखाई देगा। लेकिन हिंदी का जो रूप है वो राष्ट्रभाषा में किस तरह से हिंदी बोली जाती है या राजभाषा के रूप में उनका स्थान क्या है या संपर्क भाषा में उसका क्या स्थान हो सकता है, इसके बारे में हम इकाई एक अ के अंतर्गत देखने वाले हैं। तो चलते हैं, पहले हम देखेंगे जहाँ पर हिंदी का शब्द का अर्थ जो इन्होंने तीन अर्थ दिए गए उनमें से हम दूसरे अर्थ की बात करेंगे, जहाँ भाषा विज्ञान की दृष्टि से पश्चिमी हिंदी और पूर्वी हिंदी ये ही हिंदी के रूप माने जाते हैं। तो कुछ लगभग एक हजार के आसपास, ईस्वी के आसपास इसका उगम माना जा रहा है। उसका क्षेत्र की बात की जाए तो लगभग हिमाचल प्रदेश हो, पंजाब का कुछ भाग, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहारी हिंदी ये भाषा का क्षेत्र माना जा रहा है। लगभग इस हिंदी के पांच उपभाषाओं के अंतर्गत सत्रह बोलियां आपको दिखाई देंगी। तो आदिकाल मैंने कहा जहाँ पर एक हज़ार से लेकर पंद्रह सौ तक ईस्वी तन ईस्वी तक माना जाता है। उसके बाद मध्यकाल है पंद्रह सौ से लेकर अठारह अठारह सौ तक, उसके बाद आधुनिक काल अठारह सौ से लेकर आज तक माना जा रहा है। तो राष्ट्रभाषा में उसकी व्याख्या क्या हो सकती है और उसका स्वरूप क्या हो सकता है, उसकी बात हम चर्चा करेंगे। तो जिस भाषा का देश की अधिकांश जनता समझ सके, बोल सकती हो तथा जो भाषा उस देश की संस्कृति की अभिव्यक्ति करने में समर्थ हो, वही भाषा उस देश की राष्ट्रभाषा हो। यानी कि आज हमारे देश के अंतर्गत राष्ट्रभाषा हिंदी है क्या नहीं है?
संवैधानिक रूप से कहा जाए तो राष्ट्रभाषा के रूप में हिंदी नहीं मानी जा रही है, क्योंकि उसके अंतर्गत जो पांच राज्य हैं, मैंने कहा कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और जो उनके अंतर्गत आ जाता है, वो पांच राज्य जो है वो क्या कर रहे हैं, हिंदी भाषा का विरोध कर रहे हैं राष्ट्रभाषा के तौर पर। लेकिन ज़्यादातर बोलने वाली भाषा है 80 करोड़ के ऊपर हिंदी, इसीलिए हम हिंदी को राष्ट्रभाषा मान रहे हैं। महात्मा गांधी जी ने लगभग पांच गुण बताए हैं जो राष्ट्रभाषा होने के लिए, उसे सरकारी अधिकारी आसानी से सीख सके ऐसी भाषा होनी चाहिए। उसके बाद वह समस्त भारत में धार्मिक, आर्थिक और राजनीतिक संपर्क के माध्यम के रूप में प्रयोग के लिए सक्षम हो। तीसरा है वह अधिकांश भारतवासियों द्वारा बोली जाती हो। या चौथा है सारे देश का उसे सीखने में आसानी रहे। और पांचवा है ऐसी भाषा को चुनते समय अरबी या क्षणिक हितों पर ध्यान न दिया जाए। ये बात उन्होंने सही कही थी। जिस तरह से पश्चिम बंगाल की बात मैं कहूँगा, बंगला बोली जाती है, तमिलनाडु तमिल भाषा बोली जाती है, इनको सीखने में बहुत देरी लग जाती है। और क्षणिक सुख की बात की जाए तो राष्ट्रहित के दृष्टिकोण से जिस भाषा को मानना चाहिए वो एक ही मात्र भाषा है, अंग्रेजी के बाद दूसरी हो सकती है तो हिंदी। लेकिन किसी भी देश के हम सम्मान की बात करते हैं तो राष्ट्रभाषा राष्ट्रीय सम्मान का एक प्रतीक मानी जाती है। देख लीजिए, हर राष्ट्र की अपनी पहचान के लिए उसकी भूमि, उसका संविधान, उसका झंडा और उसके साथ साथ उसकी एक भाषा होनी चाहिए, तभी उसका सम्मान बढ़ सकता है। हमने भूमि पाई, उसका संविधान पाया, उसका झंडा पाया, लेकिन उसकी भाषा नहीं पाई है। भारत की बात की जाए तो अभी भी अंग्रेज़ जो है अंग्रेज़ी भाषा यहाँ पर लाए, और अंग्रेज़ी भाषा जब तक हम ज़्यादा से ज़्यादा लोग बोलते रहेंगे तब तक अंग्रेजी हमारे ऊपर, हिंदी के ऊपर आपको दिखाई देगी। लेकिन इसका दूसरे दृष्टिकोण से कहा जाए, कुछ अभाषिक, हिंदी अभाषिक की बात मैं कहूँगा, वो अगर कहते हैं कि हिंदी राष्ट्रभाषा हो जाए तो निश्चित तौर पर राजकीय दृष्टिकोण से अगर हस्तक्षेप हो जाता है तो राष्ट्रभाषा के तौर पर हिंदी भाषा हो सकती है। अब तक तो राष्ट्रभाषा हिंदी नहीं बनी है। उसके लिए जो है ये पांच गुण, उसके साथ साथ लोगों की सहमति होना ज़रूरी होगा। उसके बाद हम बात करेंगे राजभाषा। कुछ लोग कहेंगे कि राजभाषा और राष्ट्रभाषा एक है। मैं तो कहूँगा राष्ट्रभाषा और राजभाषा अलग अलग है। राष्ट्रभाषा लोगों के द्वारा बोली जाने वाली भाषा की बात कही जा रही है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की बात की जा रही है जो भाषा में बोलते हैं उस भाषा की। लेकिन राजभाषा ही कामकाज की भाषा होती है। हम बात करेंगे 26 जनवरी 1950 में तभी से संविधान में भारत संघ की राजभाषा हिंदी मानी जा रही है। उन्नीस सौ उनचास की आ, ये 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को भारत संघ की राजभाषा घोषित की गई है। लेकिन कब तक ये कहा गया, उस वक्त संविधान के अंतर्गत जो चर्चा चली उस अन, उसके अनुसार कि 1965 तक हिंदी भाषा को राजभाषा के रूप में माना जाए, साथ-साथ अंग्रेजी भी रहेगी। लेकिन पैंसठ के बाद हिंदी भाषा जो है राजभाषा के तौर पर अनिवार्य की जा जाएगी। लेकिन देख लीजिए, कुछ अहिंदी भाषी जो प्रदेश है उनको हिंदी सीखना चाहिए था उन लगभग पंद्रह सालों के भीतर, लेकिन उन्होंने वो भाषा सीखी नहीं। इसी वजह से पैंसठ के बाद ये निर्णय लिया गया कि अंग्रेजी के साथ-साथ हिंदी भी वहाँ पर रहेगी या हिंदी के साथ-साथ अंग्रेजी वहाँ रहने वाली है। देख लीजिए, सात राज्यों की जो भाषा है हिंदी राजभाषा है, जिस तरह से हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार तथा केंद्र शासित दिल्ली, इन सात राज्यों की राजभाषा जो है हिंदी आपको दिखाई दे सकती है। इन्होंने संविधान के अनुच्छेद 120 भाग 5, अनुच्छेद 210 भाग 6 और अनुच्छेद 343, 344, 348 और 351 भाग 17 के अंतर्गत ये विस्तार में लिखा हुआ है कि हम इसे क्या कहने वाले हैं, उसके बारे में हम संक्षेप में देखेंगे। जहां उन्नीस सौ पैंसठ तक संघ के तथा संसद में कामों में जहां अंग्रेजी का प्रयोग किया जा रहा था, वह 26 जनवरी 1965 के बाद दिल्ली के अतिरिक्त अंग्रेजी का प्रयोग जारी रखा जा सकता है। ये प्रमुख प्रावधान आपको राजभाषा अधिनियम के अंतर्गत दिखाई देंगे। दूसरा है, यदि किसी राज्य ने हिंदी का स्वीकार न किया हो, देख लीजिए, तो ते, तो केंद्र सरकार उस राज्य के साथ अंग्रेजी में पत्र व्यवहार करेगी, या हिंदी भाषी राज्य भी, भी ऐसे राज्य के साथ अंग्रेजी में पत्राचार किया जाएगा। जो हिंदी भाषा नहीं बोले जाने वाले राज्य मैंने कहा, वहाँ पर अंग्रेजी में ही क्या हो सकता है, पत्राचार केंद्र सरकार करेगी राज्य सरकारों के बीच में। एक बार फिर से देख लीजिए, सरकारी कामकाज की राजभाषा कही जाती है जहाँ पर केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में कचहरी का जो मामला होता है, वो जो पत्र व्यवहार होते हैं या पत्राचार होता है, वहाँ पर भाषा किस तरह की होनी चाहिए वो राजभाषा कहलाती है। वो पत्राचार जो है हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी में होने चाहिए। उसके साथ साथ जहाँ पर हिंदी नहीं बोली जाती है वहाँ पर अंग्रेजी में ही पत्राचार किया जा सकता है। राजभाषा नियम 1976 की बात किया जाए तो वहाँ पर केंद्र सरकार के कार्यालयों के क क्षेत्र के लिए राज्य व संघ राज्य क्षेत्र है, जहाँ पर क के अंतर्गत हम देखेंगे उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, और संघ राज्य क्षेत्र दिल्ली, लगभग सात जो है क क्षेत्र के आने वाले आपको दिखाई देंगे। उसके बाद में ब क्षेत्र में आपको दिखाई देंगे पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, चंडीगढ़ और अंडमान निकोबार द्वीप समूह। इन राज्यों में सामान्यतः हिंदी में पत्र भेजे जा सकेंगे, क्योंकि ये हिंदी भाषी राज्यों के पड़ोसी माने जाते हैं इसी वजह से। उसके बाद केंद्रीय सरकार के कार्यालयों में से आंध्र, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल, बंगाल, उड़ीसा, आसाम के किसी कार्यालय या व्यक्ति को पत्रादिक अंग्रेजी में भेजे जाएंगे। यदि कोई पत्र हिंदी में भेजा जाता है तो उसका अंग्रेजी अनुवाद साथ भेजा जा सकता है। ये प्रावधान 1976 के बाद देख लीजिए, मेरे ख्याल से 75 में इमरजेंसी लगी, इंदिरा गांधी उस वक्त थी, तो उसके बाद में जो हम राजनीति की बात करते हैं, जो सरकार होती है केंद्र के अंतर्गत, जिनके ज़्यादा सीट होते हैं, वही ये क्या करते हैं, फैसला लेते हैं। उस उसके अंतर्गत 1976 में ये फैसला लिया गया, अंग्रेजी जो है अन्य राज्यों के साथ पत्र व्यवहार होगा, उसके साथ साथ हिंदी के साथ साथ मराठी, गुजराती या फिर कुछ और चंडीगढ़ महाराष्ट्र में जो भी कुछ है वहाँ पर हिंदी ही पत्राचार किया जा सकता है। और हिंदी राजभाषा जिसकी है वहाँ पर राजभाषा के तौर पर हिंदी मानी जा सकती है। उसके बाद हम बात करेंगे जो संपर्क भाषा। संपर्क भाषा की व्याख्या क्या होती है, जहाँ पर हम बात करेंगे अंग्रेजी बोलने वाला एक व्यक्ति है, दूसरा जो है जर्मन में बात कर रहा है, लेकिन उस दोनों की बात समझ में नहीं आ रहा है। वो समझ में आने के लिए एक तीसरी भाषा की ज़रूरत होती है, उसे कहा जाता है संपर्क भाषा। तो अनुवाद के तौर पर ये तीसरा जो है व्यक्ति, दोनों को अगर हिंदी आ जाती है, अंग्रेजी बोलने वालों को भी हिंदी आ रही है और जर्मनी बोलने वालों को भी हिंदी आ रही है, तो ऐसे समय में वो संपर्क भाषा के तौर पर हिंदी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक बात की जाए तो बॉर्डर के ऊपर महाराष्ट्र के अंतर्गत गुजराती है, गुजराती भाषा बोलने वाले गुजरात के लोग हैं, महाराष्ट्र में मराठी बोलने वाले लोग हैं, तो उनको जोड़ने का काम हिंदी भाषा कर सकती है। यानी कि गुजराती लोग हिंदी भाषा का प्रयोग कर सकते हैं और महाराष्ट्र में बोली जाने वाली महाराष्ट्र के लोग हिंदी भाषा का प्रयोग कर सकते हैं। इसी दृष्टिकोण से वो संपर्क भाषा भी हो सकती है। तमाम हम बात करेंगे सभी राज्यों की, तो उनको जोड़ने का काम जो है हिंदी भाषा अच्छी तरह से कर रही है। वो भी मानक हिंदी, खड़ी बोली हिंदी जो है वो आज की जो किताबों में पढ़ी जाती है या भाषा विज्ञान की भाषा आपको दिखाई देती है, वो अच्छी तरह से निभा रही है। देख लीजिए यहाँ पर भारत बहुभाषी देश है, भारतीय संस्कृति लगभग पाँच हजार वर्ष पुरानी मानी जाती है और उसी धर्म, पंथ, जातियाँ, उपसंस्कृतियाँ, विविध भाषा समूह निर्माण हुए और एक दूसरे में घुल मिल गए हैं। भाषा के साथ साथ उनके संस्कृति की बात की जाए तो एक दूसरे के साथ घुल मिलती हुई आपको दिखाई देती है। जिस तरह से गरबा गुजराती हो या पश्चिम बंगाल का माना जा रहा है, फिर भी महाराष्ट्र के अंतर्गत जब भी नवरात्र उत्सव किया जाता है वहाँ पर आप लोगों को वो गरबा दिखाई देगा, जो लड़के लोग या लड़कियाँ जो खेलते हैं आपको। ये संस्कृति है, भाषा के साथ साथ वो संस्कृति आ चुका है। मेरे ख्याल से हमारी भी संस्कृति वहाँ पर जानी चाहिए। जिस तरह से गणेश उत्सव के अंतर्गत फुगड़ी आपको दिखाई देती है, वो भी एक संस्कृति हमारी है। शायद गुजराती लोग या पश्चिम बंगाल के लोग वो भी सीखे तो एक दूसरे का संस्कृति का मेल जोल हो सकता है। ठीक है, तो पूरे मध्यकाल में हिंदी सभी स्तरों पर एक संपर्क भाषा के रूप में कार्य करते हुए आपको दिखाई देगी। लेकिन मध्यकाल के अंतर्गत राज कारोबार में आपको अरबी फारसी शब्दों का संयुक्त रूप उर्दू का उपयोग होता हुआ आपको दिखाई देता है। लेकिन आज के अंतर्गत हम बात करेंगे तो दक्षिणी हिंदी और दोनों उर्दू जो है वो हिंदी के ही रूप माने जाते हैं। इसी वजह से हम देखेंगे आज के अंतर्गत संपर्क भाषा के तौर पर जो है हिंदी का भी बहुत बड़ा योगदान आपको दिखाई देगा। तो आज के इस इकाई के अंतर्गत हमने देखा जहाँ पर राष्ट्रभाषा के तौर पर हिंदी की भूमिका क्या रही, उसके बाद राजभाषा के तौर पर हिंदी का महत्व किस तरह का है और संपर्क भाषा के रूप में हिंदी का महत्व आपको दिखाई देता है। तो इकाई अ के अंतर्गत हम यहाँ पर रुक जाएंगे और उसके बाद जो भी कुछ स्वाध्याय आपको अध्ययन दे देंगे वो स्व अध्ययन के लिए आप कर लीजिए, ठीक है।